नमस्कार, मैं हूं नीलू, मेरे साथ है मेरे सहयोगी शीनम और हम शुरुआत करते हैं प्रयागराज की खबर के साथ, जहां पर इलाके में दोना पत्तल और डिस्पोजल की दुकान में आग लग गई। आग लगने की सूचना पर दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंची। दुकान के अंदर दो लोगों के फंसे होने की आशंका, स्थानीय लोग और दमकल कर्मचारी आग पर काबू पाने के लिए जुटे हुए हैं। तस्वीरें सामने आ रही है। ये पूरा मामला थाना का पता जा रहा है, कोतवाली थाना का, जहां पर यह आग लगी है। तस्वीरें किस तरह से क्राउडेड है ये पूरा इलाका जहां पर प्रयागराज में ये आग लगी है। बताया जा रहा है कि पत्तल और डिस्पोजल की दुकान है जिसमें आग लगी है। आग बहुत तेजी के साथ फैली है। आग लगने की सूचना पर दमकल की गाड़ियां भी मौके पर पहुंच चुकी है। आग बुझाने का काम इस वक्त किया जा रहा है। बताया जा रहा है दुकान के अंदर दो लोगों के फंसे होने की आशंका है, इसलिए कोशिश की जा रही है कि उन लोगों को बाहर निकाला जा सके। स्थानीय लोग और दमकल कर्मचारी आग पर काबू पाने के लिए जुटे हुए हैं। इस वक्त तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से वहां पर फायर कर्मी अपना काम कर रहे हैं। बातचीत करने के लिए सर्वेश हमारे साथ जुड़ गए हैं। सर्वेश, पत्तल और दोने की दुकान, इसलिए आग बहुत तेजी के साथ फैली है। रेस्क्यू वहां पर चल रहा है। बताया जा रहा है दो लोग फंसे हुए हैं। क्या जानकारी, दोनों को निकाल लिया गया है, आग पर काबू पा लिया गया है?
देखिए, मैं आपको बता दूं कि आज सुबह करीब 9:51 पर फायर ब्रिगेड को सूचना दी गई कि बहादुरगंज में दोनों पत्तल की दुकान है, डिस्पोजल की दुकान है और ये 4 मंजिले बिल्डिंग है। इसी में दुकानदार का परिवार भी रहता था, वहां आग लग गई है। मौके पर डीएफओ डॉक्टर राजीव पांडे 2 फायर टेंडर के साथ मौके पर पहुंचे। आग बुझाने का काम शुरू किया गया, लेकिन चारों मंजिल से धुएं निकल रहा था और कुछ लोगों के फंसे होने की आशंका थी, जिसके चलते सीढ़ियां लगाकर 3 लोगों को सुरक्षित बाहर निकाला गया। विनोद केसरवानी की हालत ज्यादा खराब होने पर उन्हें एम्बुलेंस से SRN अस्पताल भेजा गया था। बताया जा रहा है कि विनोद की केसरवानी की मौत हो गई है, लेकिन अभी इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। अन्य लोगों को बचा लिया गया है, लेकिन अभी भी आग अंदर धधक रही है। फायर ब्रिगेड की 3 और गाड़ियां मौके पर बुलाई गई और आग बुझाने का काम जारी है। और दीपावली के दिन इस तरह से बड़ा हादसा हुआ है और इस हादसे ने एक तरह से सबको परेशान करके रख दिया है। पुलिस और प्रशासन हलकान है। कोतवाली क्षेत्र का मामला है, कंजेस्टेड एरिया है और वहां पर अफरा तफरी का माहौल है। तमाम लोग वहां पर आसपास जुटे हैं। किस वजह से आग लगी फिलहाल ये साफ नहीं है, लेकिन शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लगने की आशंका जताई जा रही है। सुबह की यह घटना थी, भीड़ भाड़ ज्यादा नहीं होने की वजह से ज्यादा कोई नुकसान नहीं हुआ है। सिर्फ उसी घर में जिसमें आग लगी थी उसमें नुकसान हुआ है और तमाम लाखों का जो सामान था वो सामान जलकर राख हो गया है। वो सामान जलकर राख हो गया है।
ठीक है सर्वेश, आप नजर बनाए रखिएगा।
तो इस तरह से ये कह सकते हैं कि यहाँ पर जो है।
बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए आपका।
आज सुबह 10:30 10 बजे करीबन नॉर्मली जैसे घर से निकलते वैसे ही निकल रहे थे, उस समय कॉल आया तो यहाँ पे आके देखे कि बहुत आग लगा हुआ, मेरे दुकान से धुआं हुआ निकल रहा। तो यहाँ पे दमकल कर्मी आके ताला वाला तोड़ के चेक किया गया तो नीचे की तरफ अभी कुछ समझ नहीं आ रहा, ऊपर की तरफ आग लग सकता है, ऊपर गया है अभी तक सब कोई। अभी देखा जाए क्या होता है, अभी तो कुछ भी विजिबल भी नहीं है, दिखाई भी नहीं दे रहा कि कुछ समझ आ रहा है कि इतना ज़्यादा धुआं तो कुछ बोल नहीं सकते कितना क्या क्षति हुआ, कुछ हुआ, कुछ बोल नहीं पा रहे अभी।
मेरा इलेक्ट्रॉनिक्स गुड्स का दुकान है। हाँ, नहीं अभी तक तो कुछ वहाँ पे आग नहीं लगा है, नॉर्मली है, लेकिन विजिबल एकदम नहीं, हम कुछ समझ ही नहीं पा रहे कि क्या है क्या नहीं हो पा रहा है, क्योंकि कुछ देख के दिख ही नहीं रहा है जो हम बोल पाएंगे कि लगा है कि नहीं लगा, कुछ समझ नहीं आ रहा है।